नमस्कार, ब्रशब राशी के लिए सबसे महत्वपूर समाचार इस प्रकार है कि इनकी राशी और गोचर ग्रहे जो भी चल रहे हैं उनका क्या-क्या परिणाम होता है या कुंडली के नुसार आपको किन किन ग्रहूं का क्या लाव मिलता है और क्या कौन सी दशा आपके लिए नुक्सान दायक होती है छोटा सा ये वीडियो है आप ध्यान से सुनेंगे आपके लिए बहुत लाब दायक रहेगा हम सुरू करते हैं ब्रशवराशी की परिभाशा देखिए पहले किस नक्षत्र से मिलकर के ये बनती है प्रतिका नक्षत्र के तीन चरण दूसरा तीसरा चोथा चरण ये ब्रशवराशी होती है रोहिरी के चार चरण तथा म्रग्षिर नक्षत्र जो मंगल का नक्षत्र है उसके दो चरण आरंब के सुरू के दो चरण ये नो चरण मिलकर के बनती है ब्रशवराशी ई-उ-ए क्रतिका ओ बाबी बू रोहिरी और वे वो ये शब्दा आते हैं इसमें अब क्या होगा कि क्रतिका नक्षत्र में जिसका जनम हुआ होगा उनकी लगभग आप पुर्ण मान करके चलिए कि छे वर्स की महादसा होगी सुर्य की लेकिन उसमें से एक चरह तो निकाल दो लगभग साड़े चार वर्स तक सुर्य की महादसा और जो जवान लड़के इस समय क्रतिका नक्षत्र के होंगे युवा अवस्था में उनकी लगभग 40 वर्स की अवस्था तक राहू की दशा रहेगी त्रतिका नक्षत्र वालों की युवा अवस्था के जो लड़के हैं उनकी 40 वर्स तक राहू की महादसा रहेगी वो उनको स्टेबल इस्थिर्ता पुर्दान करेगी लाइफ में उनको सेट कर देगी रोजगार से भी और नौकरी से भी व्यवसाय से इस्थिर हो जाएंगे और राहू कहां बैठा है निर्भर करेगा कि उनकी कुली में कैसा फल दे रहा है मैं सिर्फ राहू की महादसा का लगभग अंतराल बता रहा हूंगा उसके बाद ये कृति का नक्षतर वाले सुखी रहेंगे क्योंकि इनका जो चंद्रमा उच्छ राशी में होता है और राहू की जिसा इनके लिए शुवफल पुर्दान करेगी कि किसी की खराब होगी वो अलग मैटर है क्योंकि उसके अश्टम भाव में है या कहां बैठा है ये प्लस माइनस ये बाद का सब्जेक्ट है कुछ लोग नक्षत्र का नाम सुनते ही अपनी महदसा का नाम सुनते ही इमोशनल होकर भाव होकर कमेंट करने लगते मेरी कुणली देखो मैं आप सब से दिवेदन करना चाहूँगा कि पब्लिक का प्लेट-फारम है ये स्थामाचिक प्लेट-फारम है यूट्यूब उस उपर अपनी घरेलू बाते आप ना पूछें और क्योंकि रहीमन पर घर जाई के दुख न कहिये रोए अपनी जो समस्या है सब के सामने मत कहो तुन अठिलाई हैं लोग सब दुख न बटी है कोई कोई दुख नहीं माटता लोग उपहास अलग-अलग स्वभाव के लोग होते हैं तो अपनी बात को यूट्यूब पर मत लिखो अपनी जनमती थी क्योंकि इतना समय और इतना सारा लिखना संभाव नहीं है आगे बढ़ते हैं ब्रिशव रासी के लिए सबसे इम्पोर्टन्ट नक्षत्र है रोहिनी भागवान स्री क्रिष्न का जनम रosure रोहिन क्षत्र में जब जनमाश्ति मीं होती है तो देखते हैं रोहिन रहोगा तब ही जनमाश्ति मीं होगी तो हम बात करें जब चण्रमा की महादसा में जणम होगा यानि कि जब रोहिनी नक्षतर में जो पैदा होता है पहले से अच्छतूर्ज चरण तक दस वर्ष की चण्रमा की महादसा उस समय होगी है अगर अंतिन चरण में जणम है तो लगवग ढ़ाइ साल तो उसकी यह मैं दुवारे कृत्ति का नक्षत्र बखेर आता हूं रोहिणी पर दुवारा आँगा 40-56 साल की उमर तक लगभग उनकी महादसा ब्रस्पति की होगी जिनका जनम कृत्ति का नक्षत्र में रोहिणी को हम अभी दुवार अच्छा करेंगे आप एक मिनट प्रतिक्षा कीजिए तो 40-56 तक ब्रस्पति की महादसा होगी कृत्ति का नक्षत्र वालों की वो दशा इनके लिए मिस्रित परिणाम देगी क्योंकि ब्रस्पति बड़ा योग कारक ग्रहन नहीं होता क्योंकि अश्टमभाव का स्वामी भी होता है लेकिन लाब अस्थान धन अस्थान का स्वामी लाब जरूर देगा क्यों देगा तो भी आए अस्थान का स्वामी इंकम हाउस का तो आप कमाने खाने लाइग बुजारे लाइग काम आपका चलता रहेगा अब खुशी का समाचा उमर से 75 साल की उमर तक क्योंकि इनके भाग्य अस्तान का स्वामी शनी होता है शनई शनई चरह इटी सनिश्चरह धीरे धीरे चलता है शनी तो भाग्य भी धीरे धीरे ही लेट उदे होता है 56 से 75 साल की उमर में जीवन में जो काम नहीं कियोंगे आप राजा के समान जीओगे भूमी भवन वान सवारी प्रोपर्टी जादाल सोना चांदी तथा आप बड़े बड़े पदो पर आसीन होंगे जो जिसकी कल्पना नहीं करता मनुष्य ऐसे पदो पर बैठता है अब आग इन रक्षतरवालों की जैसे मैंने बताया दस वर्स की अवस्तात तक तो चंद्रवा की महादसा रहती है अलग-अलग चरणों में अलग-अलग आपके महादसा के वर्स होते हैं और आप मान के चलिए लग-भग अगर कोई पहली चरण में ही जनम जिसक ने लिया होगा तो 35 साल की उमर तक उसकी राहू की महादसा रहेगी राहू की महादसा रहेगी युवा वस्ता में रोही नक्षतरवालों की उसके बाद लग-भग अनुमान 35 से 51 वर्स की उमर तक कम जादे भी हो सकता है इसमें ब्रस पती की दसा रहेगी ब्रस पती की दसा रोही नक्षतरव वालों के लिए संघर्ष्पून होती है इसमें इतनी जादे मेनत करनी पड़ती है बड़े-बड़े कर्ष्ट परेशानी बड़े भाई की चिंता तथा सत्रू एकदम पता नहीं कहां से निकल कर आ जाएंगे जैसे की बरसात में घास उगती है हरी-हरी घास तेजी से इसी प्रकार आपके सत्रू विरोधी आपसे इर्शा करने वाले ब्रस्पती की दसा में होते हैं उनका सामना करने के बाद जो अनुभाव आपको ब्रस्पती की दसा में होता है वो अनुभाव आपको शनी की महादसा में काम आएगा और वो आपको राजा महराजाओं के समान तुखी बनाएगी इतने experience holder हो जाएंगे आप चाहे business करने वाला हो या नौकरी करने वाला वो व्यक्ति उस अपने job में इतना expert और निपून होता है कि he can achieve everything with his own resources and with his own experience which he has gained in previous महादशा तो ये देखिए बहुत बड़ी बात है राजा महाराजाओं के समान वो शनी की महादशा में और ये दशा इनकी लगभग 50 साल की उमर से लेकर 70 साल के बीच 19 साल की रहती है और 19 साल तक ये राजा महाराजाओं की डरे materialistic चीजे चल अचल संपत्ति bank balance तथा अनेक प्रकार के पदों पर शुशोबित होते हैं आसीन होते हैं इनकी गले में माला डलती है और तरक्की पाते हैं और सत्रू अगर विरोधी इनके सामने आ जाएं तो वो टिकते नहीं है उनको किसी भी ये न के न प्रकार न किसी भी विधी से चाहे राजनेतिक सत्ता के माध्यम से या प्रशासन के माध्यम से या अपने प्रभुत्व से या व्यक्तित्व से कुछ व्यक्तित्व ऐसे होते हैं ब्रसबरासी वाले उनको देखते ही सत्तू भाग जाते हैं जैसे कि शेर के बच्चे को देखकर का हाथ यूँ के छुंड का समूं भाग जाता है तो आगे बढ़ते हैं चनी की माद सामय ब्रशब रासी वाले बड़े बड़े पदों को हासिल करते हैं तरक्की करते हैं मान सम्मान प्राप करते हैं अभी आया म्रगशिरा नक्षत्र ये मंगल ग्रह का नक्षत्र है चित्रा धनिष्ठा और म्रगशिरा ये मंगल इनका स्वामी होता है पर्थम चरन और दूतिय चरन ब्रशब रासी लगभग 18 साल की उमर तक तो इनको इस्टेबल होने में लग जाता है ये एक स्वाव है ग्रह का म्रगशिर नक्षत्र वाले राजा माराजाओं की तरह आचरन करते हैं और डिसीजन इनके बहुत प्रिक डिसीजन होते हैं बहुत जल्दी एंग्री मैंने भी कह सकते हैं गुस्सा जल्दवाजी और 21 साल से लेकर के 21 साल की एज तक लगभग अपनी एजूकेशन कंप्लीट करके ये विदेश यात्रा करते हैं या इनका भागय उदे होता है इस्टगल बहुत होता है चोट बहुत खाते हैं यानि कि गिरते हैं सहसवार मैदाने जंग में वह क्या गिरेंगे जो घुठन के बल्चलें गुठनों के बल्चलने जंने चलना इनको ये शीड उंची उडान उंटें हैं तरक्जी करतें हैं मान्समान अपनी by hook and crook किसी तरह से अगर इनको कोहई सम्मान नहीं देता तो उस सम्मान को लेना जानते हैं This is good quality of म्रिक्षिरानक्षत्र They will achieve everything with his with their own resources अपने स्वावी मान और बाहुबल से सब कुछ प्राप करते हैं तो 21 अब मौटा मौटा हिसाब समझे 21 साल से और 37 साल की एज तक इनको बड़ी opportunity पैसा मान सम्मान struggle सब कुछ लेकिन जितनी महनत करते हैं उतना परिश्रम इनको परिश्रम का पारिश्रमिक क्रेडिट नहीं मिलता बड़े बड़े मैनेजर फैक्टरियों के या किसी भी कंपनी के या कही भी काम कर रहे हैं चाहे गयापार में चाहे आप नौकरी कर रहे हैं चाहे बिजनिस में काम आप करेंगे और क्रेडिट दूसरा लेगा या अगर बिजनिस में हैं जो आप काम कर रहे हैं उतना धन लाब उतना margin profit आपको अभी नहीं मिल रहा है लेकिन अब अंत में तीनों कृत्तिका रोहिणी और मरक्षिरा इनकी तीनों की जब भी महादशा शनी की आएगी ये इनको राज दर्वार में सम्मान पर दिश्टा पैसा नौकरी जायदार और कुछ लोगों के मन में बहुत पहले से ही निश्य संगल पर रहता है शनी की दिशा में ऐसा व्यक्ति जमीन खरीता है और फल जिसमें लगते हों ऐसे पीर जरू लगाता है फल दार व्रक्ष अमरूद आम केला सेव परपीता जो भी कुछ है तो ये उनका संकल्ब रहता है और वो पूरा कर लेते हैं अगर उनके ग्रे अनुकुल उनकी कुणली में है और खास दोर से सबस्ब बड़ी बात जिनकी कुणली में शनी उच्छ राशी में मकर राशी में या कुम्ब राशी में होगा तो वो तो निश्चित मान करके चलिए वो तो राजा माराजाओं के तरह से आचरन करेंगे सब कुछ जो प्रेडिक्शन में ने बताया वो उनके लिए सातार होगा ही होगा इसमें कोई संदे नहीं है इसके अलावा शनी कहीं भी बैठा हो बरशब राशी के लिए योग कारक होता है तुला के लिए भी योग कारक होता है लेकिन बरशब को ज़्यादा सम्मान और ज़्यादा तरक्षी ज़्यादा सपर्ट्यों करता है शनी क्योंकि इनके भाग्यास्थान का लौड है तो बरशब राशी वालों को दीपावली की सुब कामराओं के साथ ये निवेदन करूँगा कि आप लोग नहीं तो आपको रोगों का भाए रहेगा अभी वर्तमान गोचर में आपकी कुनली में राहू ग्यारवेस्थान में शनी मुझ की कोण में आपने घर में सश योग बना रहा है इसलिए जितने भी अब्रशब रासी वाले हैं और जिनकी शनी की महादसा चल रही है अभी मुझे उनकी कोई शिकायत नहीं आएगी ऐसी उमीद ही नहीं करता हूँ विश्वास है मुझे तो इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद देपावली की शुब कामना है